हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से दिल से स्वागत है मेरे किचन मेन्यू एंड मी में। आज हम बनाएंगे डेढ़ सौ लोगों के लिए बहुत ही टेस्टी, बटरी और मसालेदार पाव भाजी, वो भी परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ। इस मेज़रमेंट से आप भाजी बनाओगे तो सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे और वो भी बहुत ही आसान तरीके से। अगर आपको भी कभी बनानी हो तो कोई भी परेशानी नहीं होगी, पहली बार बनाएंगे फिर भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर आप कोई केटरिंग का ऑर्डर लेते हो और जल्दी से भाजी बनानी है तो ये रेसिपी सिर्फ आपके लिए है। परफेक्ट मसाले और परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ बनेगी ये मसालेदार भाजी। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं डेढ़ सौ लोगों के लिए टेस्टी वाली पाव भाजी। तो सबसे पहले कौन-कौन से सामान की ज़रूरत पड़ेगी वो देख लेते हैं। जैसे जैसे हम भाजी बनाते जाएंगे मैं आपको बताती जाऊंगी। तो यहाँ मैंने दो किलो आलू लिए हैं जिसका छिलका उतार के प्रेशर कुक करना है और इसी के साथ हम एक और चीज़ मिलाएंगे तो वो भी साथ ही बॉईल हो जाएगी। वो चीज़ क्या है मैं आपको आगे बताऊंगी। यहाँ 500 ग्राम कैप्सिकम लिए हैं जिसे अच्छे से धो के छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। उसी के साथ ही 500 ग्राम गोभी लेंगे, उसे भी चॉप करके साइड में रखेंगे। अब यहाँ लिए हैं ड्राई वाले मटर जिसे छः से सात घंटे पहले ही भिगो दिए थे। अब छिले हुए आलू और इस मटर को हमें साथ में ही बॉईल करना है जिससे टाइम भी बचेगा और दो काम एक साथ ही हो जाएंगे। मटर अच्छे से भीगे हुए होंगे तभी वो पूरी तरह से गल जाएंगे और भाजी में बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा। अब लेंगे 50 ग्राम अदरक और 2 किलो अच्छे लाल वाले टमाटर जिसे चॉपर में चॉप करेंगे। याद रखिए पेस्ट नहीं बनानी है, नहीं तो हमारी भाजी भाजी नहीं रगड़ा बन जाएगी। अब लेंगे 500 ग्राम लहसुन, इसके बिना तो भाजी में टेस्ट ही नहीं आएगा। इसकी पेस्ट बना के साइड में रखेंगे और 250 ग्राम हरा धनिया लेंगे। उसी के साथ ही थोड़े सूखे मसाले लेंगे। उसमें सबसे पहले 100 ग्राम धनिया पाउडर, चार बड़े चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अब 100 ग्राम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और उतना ही यानी 100 ग्राम तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर। नमक लेंगे स्वाद अनुसार। अब नमक सबका अलग-अलग रहता है, किसी का ज़्यादा सॉल्टी होता है, किसी का कम, तो वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। मैं सेंधा नमक यूज़ करती हूँ तो मैंने वही लिया है। अब आएगा पाव भाजी मसाला। ये लिया है मैंने 200 ग्राम, जितनी मिर्ची है उतना हम पाव भाजी मसाला भी लेंगे। और 2 लीटर सनफ्लावर ऑयल जिसमें कोई स्मेल नहीं होती। स्मेल वाले तेल से भाजी का ओरिजिनल टेस्ट दब जाएगा, इसलिए सरसों या ग्राउंडनट ऑयल नहीं लेंगे। और अब बारी है मेन इंग्रेडिएंट्स और वो है प्याज। तो यहाँ मैंने डेढ़ किलो प्याज लिए हैं जिसे चॉप करके साइड में रखेंगे। तो चलिए अब बनाते हैं हमारी भाजी। तो यहाँ मैंने बड़ा और हैवी बॉटम पतीला लिया है, इसमें डेढ़ लीटर तेल गरम किया है। तो सबसे पहले प्याज ऐड करेंगे। इस भाजी में जो भी चीज़ ऐड करेंगे इसे हल्का सा भी ब्राउन नहीं करेंगे, एक चीज़ थोड़ी सॉफ्ट हो जाए तब दूसरी चीज़ ऐड करते जाएँगे और चलाते जाएँगे। आप देखिए प्याज थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। अब ऐड करेंगे अदरक की पेस्ट। ये थोड़ा ही लिया है, मगर इसका टेस्ट उभर के आएगा। इसे प्याज में मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पकने देंगे। ये भाजी बनाने के लिए मैंने बड़ा सगड़ा लिया है, जो हलवाई और केटरिंग वाले यूज़ करते हैं वो। भाजी को बनाते टाइम फ्लेम हाई ही रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे। अब ऐड करेंगे कैबेज जिसे हमने चॉप किया था। एक और बार चलाएँगे और मिलाएँगे लहसुन की पेस्ट। आपने देखा, ये मैंने बाद में मिलाई क्योंकि इसे हमें ज़रा भी ब्राउन नहीं करना है। अगर पहले मिलाते तो ज़्यादा कुक हो जाती और पूरा टेस्ट बिगड़ जाता। यही सब बातें ही तो है जो हमें ध्यान रखनी है परफेक्ट टेस्ट वाली भाजी बनाने के लिए। अब ऐड करेंगे कैप्सिकम, जिसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। पाव भाजी ऐसी डिश है जो सबको पसंद होती है। बनाने का तरीका अलग-अलग होता है, मगर नाम लेते ही सबके मुंह में पानी आ जाता है। जब कैप्सिकम थोड़े सॉफ्ट हो जाए तब ऐड करेंगे चॉप किए हुए टमाटर और इसे अच्छे से चलाएंगे। टमाटर डालते ही इसका कलर बदल जाएगा। हमने अभी यहाँ डेढ़ लीटर तेल लिया है, बचा हुआ आधा लीटर तेल आगे यूज़ करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। तो देखिए हमारे टमाटर पक गए हैं और तेल भी ऊपर दिख रहा है, इसलिए थोड़े सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, धनिया पाउडर और पाव भाजी मसाला ऐड करके सारे मसाले और वेजिटेबल्स को अच्छे से मिलाएंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था, इस भाजी का मेजरमेंट परफेक्ट है। पहली बार बनाओगे तो भी ये भाजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। थोड़ी देर चलाने से भाजी ओरिजिनल कलर में बदलने लगेगी, जिसे देखते ही खाने का मन करे। अब जो 250 ग्राम धनिया हमने लिया था उसमें से आधा धनिया ऐड कर देंगे। इस वक्त धनिया मिलाने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। अब दूसरी तरफ हमने जो आलू और मटर को बॉईल किया था उसे मैशर की मदद से मैश करेंगे। ये काम हमें बहुत ही अच्छे से करना है, इसकी वजह से ही भाजी में लचीलापन आएगा और परफेक्ट कंसिस्टेंसी बनेगी भाजी की। तो देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। अब आलू और मटर के मिक्सचर को पतीले में ऐड करेंगे। अब इसे उबालने के लिए थोड़ा पतला करना है, तो तीन लीटर पानी मैं ऐड कर रही हूँ। एक बार अच्छे से मिलाने के बाद इसे 20-25 मिनट उबलने देंगे और थोड़ी-थोड़ी देर चलाते रहेंगे। अब इसे लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है। टमाटर की वजह से ये भाजी खट्टी तो है, मगर चटपटी बनाने के लिए इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। तो मेरी सास ने जब नींबू सस्ते थे तब ऐसे आइस क्यूब बना लिए थे, तो ये पाँच छः बड़े नींबू में जितना रस निकलता है उतने हैं।
या फिर कप के हिसाब से गिने तो वन फोर्थ कप जितना होगा। ये हम इसमें डाल के अच्छे से मिलाएंगे। तो हमारी भाजी लगभग रेडी है। अब एक काम बाकी है इसमें तड़का लगाने का। उसके लिए जो आधा लीटर तेल हमने रखा था उसे गरम करेंगे। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब भाजी और तेल दोनों की फ्लेम ऑफ करेंगे। भाजी वाले पतीले को फ्लेम से उतार लेंगे। अब तड़का लगाने के लिए यहाँ मैंने चार बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, जिसे तेल में ना डालते हुए जो भाजी हमने रेडी की है उसमें ही डालेंगे और उसके ऊपर जो तेल हमने गरम करके रखा था वो सीधा मिर्ची पाउडर के ऊपर ही पौर करेंगे। ऐसा करने से तड़का बराबर लगेगा। अब फटाफट से गार्निश करेंगे हरे धनिया के साथ। तो देखिए हमारी भाजी की रंगत लग रही है ना, बिल्कुल केटरिंग वाले बनाते हो ऐसी। अब पाव भाजी वाली भाजी बनाते हो और बटर ना डाले ऐसा तो हो ही नहीं सकता। यहाँ मैंने 300 ग्राम बटर लिया है, जिसके पूरे ब्लॉक ही मैं इसमें रख रही हूँ। तो है ना भाजी बनाना आसान। आज जो भाजी की रेसिपी बताई वो डेढ़ सौ लोगों के लिए है। इससे डबल मेज़रमेंट से आप 300 लोगों के लिए भी भाजी बड़ी आसानी से बना सकते हो। अगर कम बनानी है तो यही मेज़रमेंट को कम कर दीजिए। अगर एक बार ये भाजी आपने किसी को बना के खिलाई तो वो तो फ़ैन हो जाएंगे आपके इस भाजी के। घर पे ही ये इतनी टेस्टी बनती है कि इसके आगे आपको बाहर की भाजी भी अच्छी नहीं लगेगी। कोई भी भाजी खाएंगे ये स्वाद मिस करेंगे आप। तो फटाफट से इस तरह से आप भी अपने घर पे भाजी बनाइए और मुझे कमेंट करिए कि आपको ये भाजी की रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल मेन्यू एंड मी को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिए हुए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी सभी नई नई रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और भी ऐसी बहुत सी रेसिपीज़ हैं जो मैंने अपनी चैनल मेन्यू एंड मी पे शेयर की है, तो आप इसे ज़रूर देखिए। तो फिर मिलेंगे ऐसी ही नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।